तो हेलो दोस्तो आप सबकी डिमांड पे हम लेकर आ गए हैं All Chinese Phones vs All India Phones के बारे में तो दोस्तो यह वीडियो बेर ने बहुत ही मेहनत करके बनाई है आपके लिए तो आप यह वीडियो अंज तक जरूर देखेगा क्योंकि दोस्तो मैंने इस वीडियो में कुछ ऐसे डेटा दे रखे हैं जो आप के लिए जानना बहुत ही जरूरी है क्योंकि दोस्तो चाइना जो है इंडिया से कित्ते लाग करोन रूपए का कारोबार करता है आपको जानना बहुत जरूरी है तो हलो दोस्तो मेरा नम है दिक्षान्त रिपार्थी और आप देख रहे हैं टिक्निकल दिक्षान्त योटूब चैनल तो दोस्तो जैसे कि कुछ दिन पहले इंडिया में चाइनीज एप्स को बहिसकार को लेकर एक मुहिम छीड़ी थी और इसे बहुत सारे सोशल प्लेटफॉर्म है चाइनीज एप्स के वारे मैंने एक वीडियो बना रखा है उसको आप देख सकते हैं कि कैसे चाइनीज सॉफ्ट्वेर को जो है बहिसकार किया गया और अब दोस्तो वक्त आ गया है कि चाइनीज सॉफ्ट्वेर के साथ साथ हम जो है चाइनीज हर्डवेर का भी एक तरीके से बहिसकार करें विरोज करें दोस्तों मैंने इस वीडियो में चैनीज फोन्स की एक लंबी लिस्ट तयार कर रखी है जिसको आपको जानना बहुत ही जरूरी है कि कैसे आपको बेवकूफ बनाया जा रहा है चाइना के द्वारा तो दोस्तों कुछ दिन पहले एक वीडियो वाराल हुआ था जो मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कि एक सोनम वांग्चूंग है थ्री डेट वाले मूवी में जो आपने देखा होगा उन्होंने कहा है कि software in a week and hardware in a year में आपको चैनीज से छुटकारा पाना होगा क्योंकि दोस्तों चैना जो है पूरे देश में तरीके स्फैलता जा रहा है अपना जाल बिचाता जा रहा है बिजनेस का तो दोस्तों हम सबको ही आगे आना होगा क्योंकि दोस्तों इंडिया WTO का मेंबर है तो इंडिया जो है खुल के चाइना का बहिसकार नहीं कर सकता और भी यहां के लोग ही बहिसकार कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों इंडिया को भी बाहर जो है अपने समान को बेचने होते हैं इसलिए इंडिया खुलके समर्थन नहीं कर सकता तो दोस्तो जब भी आप phone लेने के लिए जाएं तो आपको बहुत ज़ादा जरूरी है कि आपके पास जन्गारी हो कि आपको कौन से phone लेने हैं, कौन से phone नहीं लेने हैं तो दोस्तो जैसा कि आप सब ने देखा होगा कि इसमें पुरी दुनिया जो है attractive कर रहा है और आपको बेवकूफ पूरी तरीके से बना जा रहा है यह देखे दोस्तों मैंने कुछ data दे रखे हैं इस वीडियो में इसको आपको जाना बहुत ही जरूरी है दोस्तों अगर बात करें Samsung की तो देखे केवल 19% share के साथ जो है non Chinese brand है और बाकी Xiaomi, 30% में जो है Samsung phone आता है चीन ने strategy यह बनाई कि जो 30% में जो है भारती company और 19% Samsung के साथ non Chinese brand है उसमें भी जो है same लगा दिये जाए तो उन्होंने उसके लिए क्या क्या कि ऐसे लोगों को target करना start कर दिया कि जिनको उनके हिसाब सो जो है सस्ते phones और camera वाले phones जो है उनको उपलग हो सके और जो है उनका 30% में भी share मिल सके तो दोस्तों उन्होंने क्या किया कि जो है अपनी companies के सब brand बनाना start कर दिया और लोगों को बेकूफ बनाना start कर दिया तो देखे दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे जो है बेकूफ आपको बनाए गया तो पहला फोन आता है ओपो दूसरा आता है वी वो तीसरा आता है रियल मी चौथा आता वन प्लस दोस्तों यह चारो फोन बी-बी के electronics के ही फोन है यानि आप इसमें से कोई सभी फोन खरीदते हैं तो पैसा जो है चायना के ही चेम में जाने वाला है देखें दोस्तों कैसे आप कहाँ पर बेवकूफ बनाय जा रहा है और हुना क्या किया इसके साथ ही आपको बेवकूफ बनाने के लिए अलग-अलग सर्विस सेंटर भी खोल दिया जैसे कि ओपो का सर्विस सेंटर खोल दिया वीवो का सर्विस सेंटर खोल दिया इसके साथ ही Realme का सर्विस सेंटर खोल दिया इसके साथ ही OnePlus का भी सर्विस सेंटर खोल दिया ताकि दोस्तों आप सब को अच्छे से बेखूब बना जा सके क्यों कि मैंने आपको बता दिया है कि एक Samsung की नौन चानीज ब्रांड है जो अब तक मार्केट में टिका हुआ है इसके अलावा जो है Apple phone भी घुटनेट टेक चुका है इसके आगे Chinese phone के आगे दोस्तों बात यहीं पे खतम नहीं होती है जैसा कि आपने दोस्तों phone के label पे देखा होगा डिबे पे कि उस पे कभी कभी लिखा होता है कि Make in India और उसके asemble होते हैं क्योंकि दोस्तों जब asemble कि जाते हैं यहां पे लाकेक भी उसपे tax जो है कम होते हैं तो दोस्तों इसलिए चाइना से पार्ट्स लाके इंडिया में आता है हमारा Redmi दोस्तों इसके कई सरे sub-bran है जैसे कि पहले sub-bran हमारा आता है इसका MI के अंतरगत आते हैं इसके लामा दोस्तो हुआवे इसके लामा दोस्तो अगला नंबर आता है लेन्योवो का इसके लामा दोस्तो आता है मोटोरोला ओनर जियोनी कूलपैट टीसियल जैसे फोन दोस्तो भी चैनिस के अंतरगत आते हैं तो दोस्तो अगर आप यह सोच रहे हैं कि आपको कौन से Chinese phones के अलावा Indian brands खरीदने है या फिर Chinese phones के अलावा कौन दूसरे brands आपको फोन खरीदने है तो मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तो देखे इंडियन phones के लिस्ट में कुछी फोन हमारे अंतरगत आते है तो इसके अंतरगत में पहला फोन आता है Geolife का दोस्तो ये Made in India है और इसके लावा दूसरे नंबर पर आता है Carbon Mobiles इसके लावा दोस्तो अगला नंबर हमारा आता है Micromax का इसके लावा दोस्तो अगला नंबर आता है Zolo दोस्तो ये सभी Indians phones के अंतरगत आते हैं इसके लावा दोस्तो अगर आप दूसरे ब्रांट लेना चाहते हैं तो Microsoft ले सकते हैं इसके अलावा LG इसके अलावा Panasonic Panasonic के अलावा दोस्तो आप जो है ACL phone ले सकते हैं दोस्तो ये Non-Chinese phones के अंतरगत आते हैं कुछ और phones हैं जैसे की Apple Asus और अगला phone दोस्तो आता है Index का नंबर आता है दोस्तो Index जो है Made in India phone के अंतरगत आता है तो दोस्तो मेरा वीडियो बनाने के मचसब बस इतना सा है कि आप जित्ता हो सके उतना जो है Chinese phone से दूर रहिए और अपने जो है Indian brand को बढ़ावा दीजे ठीक है दोस्तो तो दोस्तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और अपने घर परिवाद दोस्तो या फिर अपने किसे भी family वाले को आप शेयर कर सकते हैं तो दोस्तो फिर मिलेंगे अगली ही ऐसे वीडियो में तब तक करे थैंक्यू फॉर वाचिंग टेक केर बाबाई जैहन